अब ये बताइए कि ये जिस तरह के चक्रव्यूह में, जिस तरह के दलदल में पूरा पाकिस्तान है, कोई तरीका निकलने का नहीं है।
है ना? चार हिस्सों में तकसीम।
हाँ।
सिंधु देश, आज़ाद बलोचिस्तान, केपीके को दे दें अफ़गानिस्तान, क्योंकि ड्यूरेंड लाइन कोई पठान मानता नहीं है। कहते हैं कि अंग्रेज़ों ने एक टेम्पररी लाइन खींची थी, जैसे कश्मीर एक स्टेट है, एलओसी एक टेम्पररी लाइन खींची है, इसी तरह ड्यूरेंड लाइन पख्तूनों को आज़ादी दें कि या तो वो अपना देश बनाना चाहते हैं बनाए, नहीं तो आज़ाद अफ़गानिस्तान के साथ मिल जाए।
टेम्पररी लाइन खींची थी। राइट। अफगान अब अब अफगानिस्तान में चले जाए।
पंजाब लैंड लोग बैठा रहे, जो पीओके गिलगित बल्तिस्तान है भारत ले ले भाई, वो बेचारे तरस रहे हैं, देखते हैं कि भारत में कश्मीरी कहाँ जा रहा है और हम कहाँ हैं। उनकी डेमोग्राफी चेंज हो गई है, पंजाबाइजेशन हो गई है, पंजाबी ज़बान चलती है, पंजाबी लिबास है उधर, ना आपको कश्मीरी ज़बान मिलेगी, ना आपको कश्मीरी लिबास मिलेगा, ना आपको कश्मीरी खाना मिलेगा। पीओके वाले कह रहे हैं हमारी तो शनाख्त ही ख़त्म कर दी है। भारत में देखते हैं तो आपको कश्मीरी लिबास मिलेगा, श्रीनगर में आप जाएंगे कश्मीरी बोलते मिलेंगे। तो अपना हिस्सा लो भाई, वो बेचारे सत्तर साल से ग़ुलाम हैं और हमें आज़ादी दिलाओ। सिंधु देश को एक धोखे से पाकिस्तान में शामिल किया गया था। जीएम सईद से कहा गया था कि वेस्ट इंडिया में जो मुस्लिम मेजोरिटी इलाके हैं वहाँ पे स्टेट्स बनेंगी, प्लूरल था, स्टेट नहीं था, स्टेट्स बनेंगी।
स्टेट्स बनेंगे।
तो उसलिए जीएम सैयद ने वोट किया था कि he wanted, it was a confederation kind of thing, कि जिसमें फेडरल गवर्नमेंट के पास तीन चीज़ें होंगी, फाइनेंस, डिफेंस और फॉरेन पॉलिसी।
फॉरेन पॉलिसी। हाँ।
वो दी नहीं गई। एक स्टेटोक्रेसी स्टेटोक्रेसी बन गई जिसमें आर्मी सेंट्रली हर चीज़ को डिसाइड करती थी। ईस्ट पाकिस्तान इसीलिए अलग हुआ ना कि ईस्ट पाकिस्तान की कोई से नहीं थी, although they were 55 percent of the population. तो इसलिए अब बहुत हो गया, सिंधी भी बेचारा पिस रहा है, सिंधु देश आज़ाद किया जाए। बलोचिस्तान तो है ही एक इंडिपेंडेंट स्टेट, आज नहीं तो कल उसने होना ही है। और के पी के का फैसला करके पंजाब को लैंडलॉक कर दें, सारा पंजाब सिंध और बलोचिस्तान पे चलता है। दो साल में पंजाब भीख मांगने पे आ जाएगा। इनके पास सिवाय खेती के और कुछ है ही नहीं, कोई नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है। पानी भी इनका पीओके से आता है, गिलगित बल्तिस्तान से आता है। इलेक्ट्रिसिटी पीओके के मंगला डैम से आती है, सारी की सारी पंजाब की। जबकि बता दूं मैं आपको कि सबसे महंगी इलेक्ट्रिसिटी पीओके वालों को मिलती है, जो कि इतनी प्रोड्यूस करते हैं। सबसे महंगी इलेक्ट्रिसिटी पीओके, सबसे ज़्यादा लोड शेडिंग पी पीओके में होता है।
अभी तो सुनने में आया था कि पीओके के अंदर कुछ तहरीक स्टार्ट हो रही है जिसमें आज़ादी की मांग जो है ऑलरेडी
बहुत हो रहा है, बहुत हो रहा है। मेरे अपने दोस्त हैं कितने, अभी जिनीवा में यूनाइटेड नेशंस का सेशन शुरू हुआ है लास्ट मंडे से, तो शौकत कश्मीरी साहब हैं, उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि हम लोग आए हैं यहाँ पे प्रोटेस्ट करेंगे, और हम ये सब पीओके के लोग हैं, मीरपुर के हैं, मुजफ्फराबाद के हैं, रावलाकोट के हैं।
हाँ।
ये आज़ादी मांग रहे हैं, ये कह रहे हैं कि हमें पाकिस्तान से जान छुड़ाओ, चाहे हमें भारत के साथ मिलाओ या आज़ाद करो, लेकिन पाकिस्तान से जान छुड़ाओ।
तो ये आपके नज़र में एक ही सोल्यूशन पाकिस्तान का है कि भाई पाकिस्तान का अब डिवीज़न हो जाना चाहिए।
ये खाली पाकिस्तानियों के लिए नहीं, दुनिया के लिए अच्छा होगा, ख़ास तौर पे पड़ोसियों के लिए, अफ़गानिस्तान और भारत के लिए, क्योंकि अफ़गानिस्तान और भारत में पाकिस्तान कंटिन्यूस टेररिज्म फैला रहा है और इंसर्जेंसी के लिए लगा रहता है। कभी भड़काएगा आपके यहाँ सिखों को, कभी भड़काएगा आपके यहाँ मुसलमानों को, कभी कश्मीरियों को, इवन त्रिपुरा इधर उधर जहाँ मौका मिलता है वो अपनी आग लगाने की कोशिश करता है। और आज से नहीं, जब मैं छोटा सा था बारह तेरह साल का, तो अक्सर अखबार में आता था कि आसाम में हिंदू मुस्लिम फसादात ये वो। यहाँ पे हिंदू मुस्लिम मज़े से रह रहे हैं। मैं चौथा हफ्ता है मेरा भारत में, मैं चार स्टेट में अलग अलग गया हूँ, कहीं मुझे नज़र नहीं आया कोई मसला। अक्सर जगहों पे तो मुझे ये दिक्कत होती है कि मैं प्रणाम करूं कि सलाम करूं, पता ही नहीं चलता कौन हिंदू है कौन मुसलमान, भेदभाव तो दूर की बात है। एक और प्रोपेगेंडा होता है कि यहाँ पे दलित और शेड्यूल कास्ट और ये पता ही नहीं चलता कि आप पब्लिक में बैठे हैं कौन शेड्यूल कास्ट है कौन बरम है, कहाँ कहाँ पता चलता है।
कोई मालूम नहीं चलता। तो आप
पाकिस्तान में आर्मी सिर्फ रूल कर रही है। देखें, हमें शुरू से ये कहा जाता है कि कश्मीर जीतना है, ठीक है, कश्मीर जीतने के लिए हल क्या है? हम आपको 50-60 परसेंट हमारा बजट का डायरेक्ट आपको दे रहे हैं। आप एक से एक मिसाइल बना रहे हो, टैंक बना रहे हो, ये बना, जाओ लड़ लो भाई, भारत की फौज से लड़ लो। एक बार तुम इकहत्तर में पतलू ने छोड़ के आए थे तिरानवे हज़ार, इसके बाद तुम्हारी हिम्मत नहीं। तुम क्या कर रहे हो? हम सिविलियंस के मासूम बच्चों को, अजमल कसब को मैं मासूम इसलिए कह रहा हूँ कि वो एक छोटा बच्चा था जिसको मदरसे में ट्रेन किया गया एंटी इंडिया एंटी हिंदू।
ब्रेन वॉश किया गया।
हम सिविलियंस के बच्चों को मारने के लिए, मरने के लिए भारत भेजते हो, टेररिज्म करने के लिए। तुम्हारे बच्चे अमेरिका यूरोप में पढ़े। आसिम सलीम बाजवा जो दो लाख रुपए साल की तनख्वाह लेता था, वो एम्पायर खड़ी करता है अमेरिका में। मुझे एक पाकिस्तानी ब्रिगेडियर कर्नल जनरल बता दें जिसके बच्चे यूरोप अमेरिका में ना पढ़ते हों। ये आर्मी लुटेरी आर्मी है, ये टीन के डब्बे खड़े करती है और हमें कहती है ये मिसाइल है एक एक मिलियन डॉलर का। मुझे ये बताएं, ज़ियाउल हक के ज़माने से आज 40 साल से मिसाइल बन रहे हैं, मिसाइल की उम्र ही पाँच साल होती है, पाँच साल बाद वो एक्सपायर हो जाता है, नई टेक्नोलॉजी आ जाती है। चालीस साल से आप इतने बिलियंस ऑफ डॉलर के मिसाइल बना के बैठे हो, किस पे लगाया भाई? कौन सी जगह पे आपने मारा है? क्यों लगा रहे हो? क्योंकि इसमें अंदर कुछ नहीं है, टीन के डब्बे चौदह अगस्त को घुमा देते हैं कि ये लो जी हमने मिसाइल बनाए हैं। किसके नाम पे बनाए? अब्दाली। अब्दाली कौन था? जब वो काबुल से चलता था तो पहले आज के सिंध, आज के पंजाब, है ना, यही गजनवी, गोरी,
सबसे पहले सिंध को ही लूटा, यस, वही गौरी, वही सारे लोग, वही जिन लोगों ने पाकिस्तान के ऊपर सबसे ज्यादा वो अत्याचार किया, वही इनको इनके हीरो हैं।
इस अत्याचार किया। इससे मूर्ख कोई कौम होगी? आप मुझे ये बताएं कि हमारे हीरो वो हैं जिन्होंने हमारे पुरखों का सर्वनाश किया, मारा कूटा, रेप किया, खल, कैद खलियान जलाए। ये मूर्ख कौम है और इसको मूर्ख बनाने में पाकिस्तान आर्मी ही है जो सिर्फ लूटमार करती है।